महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। इस वीडियो सेशन में आपको 50 क्वेश्चंस को प्रोवाइड कराएंगे, चूँकि 50 क्वेश्चंस में ही काफ़ी लंबा वीडियो सेशन जाएगा, चूँकि कई प्रकार के प्रश्नों को लाया गया है इसमें। तो चलिए सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं। फैक्चुअल डेटा है, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब पारित हुआ था? तो पर्यावरण संरक्षण अधिनियम जो है पारित ये हुआ था 1986 ईस्वी में। दूसरा प्रश्न है कि आमतौर पर समाचारों में आने वाला रियो ट्वेंटी सम्मेलन क्या है? तो यह धारणीय विकास यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन है। याद रखिएगा, धारणीय विकास जिसको इंग्लिश में कहते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट, इस पर आधारित यह संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन था रियो ट्वेंटी। अब देखते हैं तीसरा प्रश्न, पारिस्थितिकी तंत्र शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो पारिस्थितिकी तंत्र यानी कि इकोसिस्टम शब्द का प्रयोग सबसे पहले एजी टैंसले ने किया था। टांसले टैंसले कुछ भी हो, वो प्रोनाउंसिएशन के आधार पर होता है। चार विकल्पों में जो भी मिल जाए तो आप उसको टिक करिएगा। सीधे से एजी टांसले या टेंसले कुछ भी आप कह लें। अब फोर्थ क्वेश्चन है कि रियो ट्वेंटी, यहाँ से इंटरलिंक्ड है ये क्वेश्चन दूसरे प्रश्न से कि रियो ट्वेंटी घोषणा पत्र का शीर्षक क्या था? तो रियो ट्वेंटी जो घोषणा पत्र का शीर्षक था वो था द फ्यूचर वी वांट, यानी कि भविष्य जो हम चाहते हैं। पांचवा प्रश्न है, वन की पेड़ों की छाल पर उगे हुए क्या मिलते हैं? तो वन के पेड़ों की छालों पर लाइकेन्स उगे हुए मिलते हैं। छठा प्रश्न है कि मरुस्थल में उगने वाले पौधे क्या कहलाते हैं? तो मरुस्थल में उगने वाले पौधे कहलाते हैं जीरोफाइट्स। ध्यान दीजिएगा, मरुस्थल में उगने वाले पौधे जीरोफाइट्स। सातवां प्रश्न है कि पौधे किस प्रकार का जल अवशोषित करते हैं? तो पौधे कैपिलरी एक्शन होता है, यानी कि केशिकात्व क्रिया के द्वारा जल का अवशोषण करते हैं। तो केशिका जल, कैपिलरी वाटर को जल अवशोषित करते हैं। आठवां प्रश्न है कि घास स्थलीय पारितंत्र में संख्या का पिरामिड होता है। तो घास स्थलीय पारितंत्र में संख्या का पिरामिड जो होता है वो स्ट्रेट होता है, यानी कि सीधा होता है। अगला क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बीसों बार ये प्रश्न आया है कि पारितंत्र में ऊर्जा का पिरामिड कैसा होता है। तो ऊर्जा का पिरामिड जो है ऑलवेज स्ट्रेट, सदैव सीधा रहता है। अगला प्रश्न देखते हैं कि खाद्य जाल में ऊर्जा का प्रवाह कैसा होता है। तो ये होता है एक दिशीय, यानी कि यूनिडायरेक्शनल होता है। खाद्य जाल में ऊर्जा का जो फ्लो है वो एक दिशा में ही होता है हमेशा से। फिर है इकोलॉजी शब्द को देने वाले थे, यानी कि इकोलॉजी शब्द को किसने दिया था? ई हैकल ने।
फिर बारहवां प्रश्न लेते हैं कि पारितंत्र में मानव क्या है? तो मानव है सर्वाहारी, यानी कि मानव को सर्वाहारी की श्रेणी में रखा गया है। फिर है कि जीवाणु एक्टिनोमाइसीज व कवक को क्या कहते हैं? तो जीवाणु हो गया एक्टिनोमाइसीज व कवक, इन्हें अपघटक कहा जाता है। ध्यान दीजिएगा, अपघटक। फिर चौदहवां प्रश्न है कि दो पारिस्थितिक तंत्रों के मध्य के संक्रमण क्षेत्र को क्या कहते हैं? यानी कि जो ट्रांजिशन एरिया होता है दो इकोसिस्टम के बीच का, उसको क्या कहा जाता है? इकोटोन कहा जाता है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, दो पारिस्थितिकी तंत्र के मध्य के संक्रमण क्षेत्र को, ट्रांजिशन एरिया को क्या कहा जाता है? इकोटोन। पंद्रहवां प्रश्न देखते हैं कि 1985 से हर वर्ष भारत सरकार किस माह के पहले सोमवार को विश्व हैबिटेट दिवस मनाती है? तो 1985 से हर साल भारत सरकार, सरकार जो है इंडियन गवर्नमेंट, अक्टूबर के फर्स्ट जो सोमवार आता है, फर्स्ट मंडे में विश्व हैबिटेट दिवस मनाती है। सोलहवां प्रश्न देखते हैं कि भूगोल को मानव पारिस्थितिकी यानी कि ह्यूमन इकोलॉजी के रूप में परिभाषित किसने किया था? तो हार्लन बैरोज ने भूगोल को मानव पारिस्थितिकी यानी कि ह्यूमन इकोलॉजी के रूप में परिभाषित किया था। सत्रहवां प्रश्न देखते हैं कि पारिस्थितिकी तंत्र में उत्पादक हैं, प्रोड्यूसर्स कौन हैं इकोसिस्टम के अंदर? तो जो ग्रीन प्लांट्स हैं, हरे पौधे, ये उत्पादक हैं, जबकि मानव उपभोक्ता यानी कि कंज्यूमर की श्रेणी में आता है। इसके संबंध में थोड़ा सा हम एक व्याख्यात्मक वीडियो लेकर आएंगे, थ्योरेटिकल चीज़ों को डिस्कस करेंगे, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा फैक्चुअल डेटा आप देख लीजिए। फैक्चुअल क्वेश्चन है, इसके बाद थ्योरेटिकल तरीके से प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीयक उपभोक्ता, तृतीयक है, अपघटक है, जो अक्सर प्रश्न थोड़ा सा उलझाते हैं, कंफ्यूजन होता है, तो उनको हम अलग से वीडियो में आपको बता देंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अठारहवां है कि पारिस्थितिकी स्थायी मितव्ययिता है, यह किस आंदोलन का नारा रहा है? तो चिपको आंदोलन, मोस्ट इंपॉर्टेंट मूवमेंट है ये चिपको आंदोलन। सुंदरलाल बहुगुणा जी इसके प्रणेता हैं, प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया जा चुका है। प्रीवियस वीडियो अगर नहीं देखे हैं तो यहाँ पर आई बटन में क्लिक कीजिएगा, आई बटन को यहाँ पर प्रेस कीजिएगा, एक आई टाइप का बटन दिख रहा होगा आपको, तो आपको वहाँ पर सारे जो भी हमारे प्रीवियस वीडियो हैं ईवीएस के, पर्यावरण अध्ययन के, वो मिल जाएंगे, उनको भी आप देख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। उन्नीसवां प्रश्न है कि श्वसन किस प्रकार की जैविक प्रक्रिया है? तो श्वसन अपचयी कैटाबोलिक प्रकार की जैविक प्रक्रिया है। फिर है क्लीन गंगा मिशन नामक योजना का क्या लक्ष्य है? तो क्लीन गंगा मिशन नामक योजना का लक्ष्य है 2020 तक गंगा को औद्योगिक एवं सीवेज की गंदगी से मुक्त करना। इक्कीसवां प्रश्न लेते हैं, राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस के रूप में कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस के रूप में 14 दिसंबर को मनाया जाता है। फिर है पृथ्वी दिवस, इसको वर्ल्ड अर्थ डे के नाम से भी जाना जाता है, विश्व पृथ्वी दिवस ये कब मनाया जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अक्सर ये पूछा जाता है। तो ये 22 अप्रैल को मनाया जाता है। फिर है ग्लोबल 500 अवार्ड, यानी कि ग्लोबल 500 पुरस्कार प्रदान किया जाता है किस क्षेत्र में? पर्यावरण प्रतिरक्षा के क्षेत्र में, पर्यावरण प्रतिरक्षा के लिए ग्लोबल 500 पुरस्कार प्रदान किया जाता है, ग्लोबल 500 अवार्ड बोलते हैं। फिर है विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है 16 सितंबर को, ध्यान दीजिएगा 16 सितंबर। फिर है एजेंडा 21, मोस्ट इंपॉर्टेंट ये भी क्वेश्चन है, अक्सर इससे क्वेश्चन बनते रहते हैं एजेंडा 21 से संबंधित। तो एजेंडा 21 का संबंध किससे है? तो रियो में पृथ्वी शिखर सम्मेलन का दस्तावेज है। एजेंडा 21 क्या है? रियो में जो पृथ्वी शिखर सम्मेलन हुआ था उसका दस्तावेज है एजेंडा 21। देखिए यहाँ पर दो सूचियां हैं, पीसीएस का ये क्वेश्चन है। एपिको आंदोलन, तो ये मिलान कर देंगे आप पांडुरंगा से। एपिको मूवमेंट को चलाने वाले या एपिको मूवमेंट से संबंधित हैं पांडुरंगा। चिपको आंदोलन से चंडी प्रसाद भट्ट संबंधित हैं, जबकि ग्रीन वेल्ट आंदोलन से वंगारी मथाई संबंधित हैं। टिकाऊ विकास इससे संबंधित है एजेंडा 21। फिर है विश्व वन्य जीव निधि यानी कि वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड का शुभंकर क्या है? तो इसका शुभंकर है पांटा, सॉरी पांडा, ज्वाइंट पांडा कहते हैं इसे। तो विश्व वन्य जीव निधि का world wild fund life fund का डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का शुभंकर है पांडा। कई बार ये क्वेश्चन बन चुका है, पांडा याद रखिएगा। फिर है अगला क्वेश्चन, ये भी बेहद महत्वपूर्ण है, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किससे संबंधित है? तो ओजोन डिप्लेशन से संबंधित है, यानी कि ओजोन क्षय से संबंधित है। फिर है पेयजल को शुद्ध करने के लिए पोटेशियम परमैंगनेट का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि यह है, यहाँ पर दो क्वेश्चन आपको तैयार हो जाएंगे कि पेयजल को शुद्ध करने के लिए अक्सर ये प्रश्न बना है कि किसका प्रयोग करते हैं, पोटेशियम परमैंगनेट, जिसे लाल दवा भी कहते हैं। तो लाल दवा पोटेशियम परमैंगनेट का प्रयोग किया जाता है क्योंकि यह क्या है, उपचायक है, यानी कि ऑक्सीडेंट है, ऑक्सीकारक है। फिर है राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी संस्थान, राष्ट्रीय पर्यावरण अभियंत्रिकी संस्थान ये कहाँ स्थित है? हिट क्वेश्चन रहता है इन्वायरमेंट का, नागपुर में स्थित है। फिर है अगला क्वेश्चन, ये तो हदें पार कर देता है, इंपॉर्टेंट इतना क्वेश्चन है, भारतीय वन्य जीव संस्थान कहाँ पर है? देहरादून में है। एशियाई जंगली गधा कहाँ पाया जाता है? अक्सर ये भी प्रश्न पूछा गया है कच्छ कारण में। देखिए जो भी प्रश्न है आप पूरे वीडियो सेशन को शुरू से लास्ट तक देखिएगा, एकदम मजा आ जाएगा और आपको कहीं भी पन्ने पलटने की आवश्यकता नहीं है, आपको कहीं खोजने की आवश्यकता नहीं, क्योंकि कई क्वेश्चन पेपर को लेकर के कई जगह के मटेरियल्स को जाकर के हमने यहाँ पर एक दूसरे से इंटरलिंक करते हुए मैटर को रखा है। तो इस वजह से हर एक बिंदु को, पूरे वीडियो सेशन को शुरू से लास्ट तक आप सीरियसली देखिएगा। अब अगला क्वेश्चन है वन्य जीव और इनसे संबंधित राज्य, जैसे जंगली गधा ये इससे संबंधित राज्य है गुजरात, सिंह पुच्छी मकाक इससे संबंधित है केरल राज्य और हुलाक गिब्बन इससे संबंधित है असम। फिर है विश्व मौसम संगठन का मुख्यालय कहाँ पर है? तो विश्व मौसम संगठन का मुख्यालय जेनेवा में है। फिर है राजीव गांधी वन्य जीव संरक्षण पुरस्कार दिया जाता है शैक्षिक तथा शोध संस्थाओं को। अब अगला प्रश्न है किसे वृक्ष मानव कहा जाता है? तो Richard Saint Barbe Baker, most important question है, वृक्ष मानव किसे कहा गया है? तो रिचर्ड सेंट बार्ब बेकर। फिर है भारत के एनिमल वेलफेयर बोर्ड का मुख्यालय कहाँ है? तो भारत के एनिमल वेलफेयर बोर्ड का मुख्यालय चेन्नई में है। फिर है किस राज्य ने अपना वन अपना धन योजना प्रारंभ की है? बेहद ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, करंट अफेयर्स का क्वेश्चन ये बन जाता है। हिमाचल प्रदेश ऐसा राज्य है जिसने अपना वन अपना धन नामक योजना प्रारंभ की है। फिर है विश्व जल संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 22 मार्च को विश्व जल संरक्षण दिवस मनाया जाता है। फिर है एजेंडा 21, ऊपर एक पॉइंट डिस्कस किया गया है, तो एजेंडा 21 में कुल कितने समझौते हुए हैं? कुल मिलाकर 4 समझौते हुए हैं। 41 नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, Indian Institute of Ecology and Environment अब स्थित है, कहाँ पर स्थित है? नई दिल्ली में। फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं, green house gas protocol, green house gas protocol ये आईएएस का क्वेश्चन है, ये क्या है? तो यह सरकार एवं व्यवसाय को नेतृत्व देने वाली व्यक्तियों के लिए ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन को समझने, परिमाण निर्धारित करने एवं प्रबंधन हेतु एक अंतर्राष्ट्रीय लेखाकरण साधन है। क्या है कि आईएएस पीसीएस के जो क्वेश्चन होते हैं हूबहू कट कॉपी पेस्ट किए जाते हैं, तो इस वजह से थोड़ा सा अवेयर रहना चाहिए, जो भी क्वेश्चन पेपर होते हैं उनके प्रश्नों को आप अवश्य देखते रहें। तो ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तिरालीस नंबर का क्वेश्चन है कि विश्व का सबसे बड़ा वन्य जीव संरक्षण समझौता कौन सा है? तो साइट्स नाम का एक समझौता है, conservation on international trade in endangered species, यानी कि साइट्स विश्व का सबसे बड़ा वन्य जीव संरक्षण समझौता है ये। फिर कुछ संगठन हैं, इनके मुख्यालय और स्थापना वर्ष अक्सर हाइप में रहते हैं ये क्वेश्चन। एमनेस्टी इंटरनेशनल, इसका मुख्यालय ही ज़्यादातर पूछा जाता है, ये लंदन यानी कि इंग्लैंड में स्थित है। स्थापना वर्ष है 1961। फिर है ग्रीन पीस की बात करें, एम्स एम्स्टर्डम में है नीदरलैंड, थोड़ा सा टिपिकल उच्चारण है इसका, नीदरलैंड में है ग्रीन पीस का। एम्स्टर्डम भी इसको आप प्रोनाउंसिएट कर सकते हैं। कुल मिला के इसको आप देख लीजिएगा, ऑप्शन में आएगा तो सीधे से टिक करना है, बबल कर देना है। फिर है ह्यूमन राइट्स वॉच, ये इसका मुख्यालय कहाँ है? न्यूयॉर्क यूएसए में, और स्थापना वर्ष है 1978 ईस्वी। अगला है, ये भी अति महत्वपूर्ण है, रेड क्रॉस। रेड क्रॉस संगठन का मुख्यालय है जेनेवा, स्विट्जरलैंड में स्थित है और अठारह इसका स्थापना वर्ष है। फिर है किसके वृक्ष को कल्प वृक्ष की संज्ञा दी जाती है? तो नारियल एक ऐसा वृक्ष है जिसको कल्प वृक्ष की संज्ञा दी जाती है। फिर है विश्व का सबसे बड़ा पुष्प कौन सा है? रिफ्लेसिया, विश्व का सबसे बड़ा पुष्प है रिफ्लेसिया। फिर है सजावटी पौधे के रूप में लाया गया पौधा जो बंगाल का आतंक भी कहा जाता है। देखिए सबसे पहले ये बंगाल में एक सजावटी पौधे के रूप में लाया गया था कि डेकोरेटिव प्लांट है, लेकिन इसमें क्या हुआ कि इसने तबाही मचा दी बंगाल के अंदर और इसी वजह से इसे बंगाल का आतंक भी कहा जाता है। इस पौधे का नाम है जलकुंभी। फिर है वन किस सूची का विषय है? अक्सर हल्का क्वेश्चन है, पूछ लिया जाता है, वन समवर्ती सूची का विषय है। फिर है केंद्रीय मृदा लवणता अनुसंधान संस्थान, ये कहाँ पर स्थित है? करनाल में स्थित है। फिर है लास्ट क्वेश्चन, हिट क्वेश्चन है, पर ऑक्सी एसिटिल नाइट्रेट यानी कि पैन मुख्यतः है। तो पैन क्या है? ये एक वायु प्रदूषक है। तो कुल मिलाकर दोस्तों ये 50 क्वेश्चंस रहे, 100 अति महत्वपूर्ण प्रश्न का ये पार्ट फर्स्ट है। कैसा लगा इसकी प्रतिक्रिया अवश्य दीजिएगा, चूंकि काफ़ी मेहनत के बाद ये वीडियो प्रिपेयर हुआ है, कंटेंट को ढूंढने में काफ़ी मशक्कत करनी पड़ी है। इसका पीडीएफ आप प्रेम पूर्वक टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर लीजिएगा, कोई शुल्क नहीं है, किसी प्रकार की कोई कंडीशन नहीं, फ्री ऑफ कॉस्ट है, डाउनलोड करिएगा। लेकिन बस इतनी सी रिक्वेस्ट है, चैनल पर नए हैं, पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करके अवश्य जाइएगा, क्योंकि इसी प्रकार के वीडियोस आपको मिलेंगे। UPTET 2019 हो, एस टेट हो या अन्य कोई भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी है, लगातार आपको यहाँ पर कराई जाती है।
तो वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कर दीजिएगा, जिससे ये होगा कि अन्य मित्रों तक पहुंचेगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोग लाभान्वित हो सकेंगे। कहीं की मेहनत किसी के काम में आ जाएगी, सार्थक हो जाएगी। तो थोड़ा इससे आत्मविश्वास भी बढ़ता है और प्रोत्साहन भी मिलता है। लाइक अवश्य करिएगा, लाइक काउंट करते हैं, क्योंकि जो भी नया सब्सक्राइबर आता है वो देखता है कितने लाइक हैं भाई। तो क्या होता है कि वीडियो की भावनाओं में आप लोग खो जाते हैं और लाइक जो सॉरी लाइक का बटन है उसको दबाना भूल जाते हैं। तो ठीक है, ये सब चीज़ें करते रहिए, पढ़ते रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद।